Hello everyone, greetings from doctor Rashmi's homeopathy. Friends, आज हम जानने वाले हैं cinchona homeopathic medicine के बारे में। फ्रेंड्स, ये होम्योपैथी की पहली दवाई है। तो आज हम पूरी डिटेल्स में जानेंगे कि होम्योपैथी की जो पहली दवाई यानी सिनकोना, जिसको कॉमनली चाइना भी बोला जाता है, किस पार्ट से बनाया जाता है, हमारे शरीर के कौन-कौन से पार्ट में ये काम करता है, क्या क्या लक्षणों को देख करके इस मेडिसिन को लेना चाहिए, क्या पोटेंसीज होनी चाहिए, क्या प्रिकॉशन होना चाहिए, सब कुछ पूरी डिटेल में हम जानेंगे। तो चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करेंगे कि जो cinchona homeopathic medicine है ये कैसे होम्योपैथी की पहली दवा बनी। तो डॉक्टर हैनीमन जो होम्योपैथी के जनक हैं, वो पहले ट्रांसलेशन करते थे, अलग-अलग लैंग्वेज की बुक्स को डिफरेंट लैंग्वेजेस में कन्वर्ट करते थे, ट्रांसलेट करते थे। तो एक बार जब वो ट्रांसलेट कर रहे थे तो फ्रेंड्स उस समय मलेरिया बहुत ज़्यादा प्रचलन में था, बहुत ज़्यादा फैलता था और मलेरिया के लिए सिनकोना बहुत ज़्यादा यूज़ होती थी। सिनकोना एक प्लांट है जिसके रूट्स को यानी कि जिसके पपड़ी से दवाई बना करके इसको यूज़ किया जाता था। तो उनके मन में ये क्वेश्चन रहता था कि ये सिनकोना ही क्यों मलेरिया की दवाई की तरह यूज़ किया जाता है। तो उसमें लिखा था कि इस बुक को जो ट्रांसलेट कर रहे थे उसमें लिखा था कि सिनकोना को इसलिए यूज़ किया जाता है क्योंकि वो बिटर होती है, कड़वा होता है और कड़वेपन के कारण ये मलेरिया को ठीक करता है। लेकिन सेटिस्फाइड नहीं हुए डॉक्टर हैनीमन, उन्होंने सोचा कि अगर bitterness is the only reason तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो बिटर होती हैं। तो इसको चेक करने के लिए उन्होंने जो बार्क है यानी जो पपड़ी है उसके पाउडर को लिया और अपने ऊपर टेस्ट किया। उसको लेने के बाद उनको मलेरिया जैसे ही सिम्टम्स आने लगे। तो वहाँ पर ये पता चला, वहाँ पर ये इस बात की खोज हुई, इस बात को एनालाइज किया उन्होंने कि ज़रूर ये मलेरिया को सिर्फ इसलिए ठीक करता है क्योंकि अगर ये किसी नॉर्मल इंसान के अंदर मलेरिया जैसे सिम्टम्स पैदा कर सकता है तभी ये मलेरिया को ठीक कर सकता है। तो फ्रेंड्स, वही एक हिस्टोरिक इवेंट था, हिस्टोरिक मोमेंट था जब होम्योपैथी की खोज हुई और होम्योपैथी की खोज के लिए सबसे ज़रूरी यानी सिनकोना ही रिस्पॉन्सिबल है जिसके कारण होम्योपैथी की खोज हो पाई। तो यहीं से सिमिलिया सिमिलिबस कुरेंटर, जो कि होम्योपैथी का लॉ है, कहता है कि एक बीमार इंसान के अंदर अगर वो बीमारी को ठीक कर सकती है कोई दवा, तो एक नॉर्मल इंसान के अंदर भी अगर उस मेडिसिन को दी जाती है तब उसके कुछ सिम्टम्स पैदा होते हैं। बहुत उतनी ही डिग्री में नहीं पैदा होते, थोड़े से कम डिग्री में होते हैं, लेकिन क्षमता वही होती है, मतलब सिमिलर चीज़ें ही सिमिलर को ठीक करती हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ से खोज हो गई होम्योपैथी में। अब हम बात करते हैं जो सिनकोना है ये क्या है। तो फ्रेंड्स, सिनकोना प्लांट किंगडम से आने वाली एक मेडिसिन है जो कि फैमिली रूबिएसी से आती है। इसकी पपड़ी से इस मेडिसिन को बनाया जाता है, इसके बार्क से, और इसका जो एक्शन होता है हमारे शरीर के सभी पार्ट्स में होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण मेडिसिन है ये।
तो इसको अगर हम बात करें कौन कौन सी बॉडी पार्ट में काम करता है, तो सबसे इम्पॉर्टेंट जिस पार्ट में काम करता है वो है हमारा ब्लड। हमारे शरीर के ऊपर काम करता है और हमारे शरीर को अगर हम जैसे मलेरिया में होता है कि हमारा जो आरबीसीज होता है उसके ऊपर अटैक होता है, आरबीसीज टूटने लगते हैं, बाइल बनता है, इंसान अनीमिक हो जाता है, उसको खून की कमी हो जाती है, वो सारे सिम्टम्स आपको इस चाइना होम्योपैथिक मेडिसिन में देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले अब हम बात करेंगे कि किन सिम्टम्स के ऊपर इस मेडिसिन को दिया जाना चाहिए। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है कि अगर आपको प्रीवियसली मलेरिया हुआ है, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनको बार बार मलेरिया होता रहता है, उनके लिए भी बहुत बेहतरीन दवा है। इसके अलावा जिन लोगों को हेमरेज की हिस्ट्री रही है, खून का बहुत नुकसान हो गया है, बहुत ज़्यादा शरीर से खून निकल गया है, या बहुत ज़्यादा जिनको पसीना आता है, फ्लूइड लॉस हो रहा है, इवन उन फीमेल्स के अंदर जो लैक्टेशन कर रही हैं और जब स्तनपान कराने के साथ साथ उनको कमज़ोरी महसूस होने लगती है, उनके केसेस में भी बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। या जिन लोगों को स्पर्मेटोरिया की प्रॉब्लम रहती है, बहुत ज़्यादा सीमेन लॉस होता है, उसके कारण वीकनेस रहती है, तो इन सारे केसेस में जब आपके शरीर से वाइटल फ्लूइड या फ्लूइड का लॉस हो रहा है तो उन केसेस में चाइना होम्योपैथिक मेडिसिन सबसे अच्छा काम करती है। अब हम एक एक करके बात करते हैं फ्रेंड। तो सबसे पहले अब हम बात करेंगे जो हमारी चाइना मेडिसिन है, इसका थीम क्या होता है। तो अगर हम मेंटल सिम्टम्स की बात करते हैं, इसकी थीम की बात करते हैं, तो इसके अंदर एक जो इंसान होता है वो हमेशा टालम टोल करता रहता है, हमेशा एयर कैसल्स बनाता रहता है, ख्याली पुलाव बनाता रहता है, लेकिन वो खुद से कुछ नहीं करना चाहता, ना वो दिमाग से कुछ करना चाहता है, ना वो फिजिकली कोई एक्टिविटी करना चाहता है। वो हमेशा एक खोज करता रहता है किसी एक एक्सक्यूज़ के लिए कि कोई भी गलती उससे होती है तो वो दूसरे के ऊपर उसको डाल दे। हमेशा उसको लगता रहता है कि उसको पर्सिक्यूशन हो सकती है या उसको कोई पीछा कर रहा है या उसके खिलाफ कोई प्लान बना रहा है, और कहीं पे भी अगर उसका फेलियर होता है तो वो दूसरों को कहता है कि अगर ऐसा नहीं हुआ होता तो मैं ऐसा कर लेता। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कोई इंसान है, वो कहता है कि अगर लाइट नहीं गई होती तो मैं पढ़ाई कर लेता, या अगर ऐसी प्रॉब्लम्स नहीं आती तो आज मैं बहुत अच्छी पोजीशन पे जॉब कर रहा होता। तो हमेशा अपनी कमियों को दूसरे के ऊपर डाल देता है कि अगर अगर मम्मी पापा ने अच्छे से मेरे को पढ़ाया होता तो आज मैं ये कर सकता था, वो कर सकता था। लेकिन जब उसको करने का होता है तब वो नहीं कर पाता है। हमेशा ख्याली पुलाव बनाता रहता है, प्लानिंग्स करता रहता है और हमेशा उसको लगता है कि उसके अंदर जो भी कमी है वो किसी दूसरे के कारण है। अगर वो आज किसी पोजीशन पे नहीं पहुंच पाया तो किसी दूसरे के कारण है। तो ये इसके दिमाग में रहता है, बहुत ज़्यादा इंडोलेंट रहता है और अपने दिमाग में एक बात अगर बिठा लेता है तो वो कभी उसको निकालता नहीं है। बहुत ज़्यादा फियर ऑफ इसमें एनिमल्स होता है, स्पेशली डॉग से ऐसे लोग बहुत ज़्यादा डरते हैं।
इसके अलावा जो चाइना पेशेंट होते हैं उनको किसी तरह की एक्सरसाइज करने से, किसी तरह की दिमाग लगाने से, इन सब चीज़ों में कुछ भी इंटरेस्ट नहीं रहता है। वो सिर्फ और सिर्फ बातें करते हैं, बातें बनाते हैं, प्लानिंग्स करते हैं, लेकिन जब प्लान्स को एग्जीक्यूट करने का टाइम आता है तो फिर से वो पीछे हो जाते हैं। और फ्रेंड्स, इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी होती है कि इसमें सुसाइडल टेंडेंसी होती है। जब पेशेंट को लगता है कि वो ज़िंदगी में कुछ नहीं कर पाया है या आज वो जिस पोजीशन पे है यहाँ पर वो डिज़र्व नहीं करता, उसे बहुत आगे जाना चाहिए था और उसको दिखता है कि आगे जाने का कोई रास्ता भी नहीं है, तब वो सुसाइड करने की सोचता है, लेकिन फिर भी वो मरने से डरता है। तो वो मरने से भी डरता है, सुसाइड करना चाहता है, लेकिन वो कर नहीं पाता क्योंकि उसकी हिम्मत नहीं रहती है। तो ये सारे सिम्टम्स मेंटल सिम्टम्स होते हैं। और इसके अलावा इसमें जो ख्याल होते हैं इंसान के दिमाग में इतना चलते हैं कि वो सो नहीं पाता है। सोने के टाइम पे क्राउडिंग हो जाती है थॉट्स की, बहुत ज़्यादा थॉट्स आते हैं, उसके कारण उसको नींद नहीं आती है। तो ये सारे सिम्टम्स इसके थीम हैं। अगर आप मेंटल सिम्टम्स के ऊपर जाना चाहते हैं और एक कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन सेलेक्ट करना चाहते हैं तो इन सिम्टम्स को देख करके आप मेडिसिन को दे सकते हैं। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट कुछ पॉइंट्स की। सबसे इंपॉर्टेंट हम हेड की बात कर लेते हैं। तो हेडेक के केसेस में भी बहुत अच्छा काम करती है। जिन लोगों के अंदर, जैसे कि मैंने बताया कि फ्लूइड लॉस के बाद हेडेक की प्रॉब्लम रहती है, आ, मतलब डिलीवरी के बाद अगर फीमेल्स के अंदर हेडेक इशू हो, हो जाते हैं, या अगर बहुत ज़्यादा फीवर रहता था उसके बाद अब सिर दर्द बना रहता है, कमज़ोरी बनी रहती है और सिर ऐसा लगता है कि फट जाएगा, अगर ऐसी प्रॉब्लम होती है तो उन केसेस में भी चाइना दी जा सकती है। इसमें ऐसा लगता है कि जो ब्रेन है हमारा बैलेंस कर रहा है, चलने फिरने में ब्रेन जो है हमारे स्कल से लड़ रहा है। हमारी स्कल है जो हमारी जो हेड की बोन होती है उसमें ब्रेन लड़ रहा है, धम धम सा उसको फील होता है और उसे लगता है कि सिर फट जाएगा। और ऐसा होता है अगर सर्जरी के बाद बहुत ज़्यादा खून का नुकसान हो गया, खून बहुत ज़्यादा निकल गया हो, हेमरेज हो गए हों, लैक्टेशन के बाद फीमेल्स के अंदर या सीमेन के लॉस के बाद, इन सब चीज़ों के बाद अगर बहुत ज़्यादा फ्लूइड लॉस के बाद अगर हेडेक की प्रॉब्लम रहती है तो उन केसेस में भी चाइना दी जा सकती है। अब हम बात करते हैं माउथ सिम्टम की। माउथ सिम्टम एक बहुत इंपॉर्टेंट सिम्टम आता है फ्रेंड्स, और वो है कि जब फीमेल्स बच्चे को दूध पिलाती हैं, लैक्टेशन करती हैं, उस समय उनको बहुत ज़्यादा पेन होता है माउथ में, टीथ में बहुत ज़्यादा पेन होता है जब बच्चे को दूध पिलाते हैं, एक इंपॉर्टेंट सिम्टम है। इसके अलावा इसमें जब दांत में दर्द होता है तो दांत टच नहीं कर सकता, लेकिन दांतों को पीस करके आराम मिलता है। हर तरह में जब आप पूरी डिटेल में जानेंगे चाइना को तो इसमें होता है कि किसी चीज़ को टच करने से उसको प्रॉब्लम होती है, लेकिन प्रेशर देने से वो ठीक रहता है। जैसे कि स्किन की भी बात करें तो स्किन इतनी ज़्यादा सेंसिटिव होती है कि टच नहीं बर्दाश्त कर सकता, लेकिन अगर उसको दबा के रखता है, प्रेस करके रखता है तो उसको आराम मिलता है। तो इसमें भी चाइना इफेक्टिव मेडिसिन हो जाती है माउथ के केसेस में, अगर उसको दांत में दर्द होता है, दांतों को पीस करके रखता है और उसके साथ उसको आराम मिलता है।
इसके अलावा उसमें सलाइवा बहुत ज़्यादा बनता है, लार बहुत ज़्यादा बनती है। जो पेशेंट्स अभी ठीक हुए हैं, बुखार से उठे हैं या बहुत लंबी बीमारी के बाद थोड़ा सा ठीक होना शुरू हुए हैं, उनके, उनको लार बहुत ज़्यादा बनती है और बार बार उनके जो जो माउथ का टेस्ट होता है वो कड़वा बना रहता है। कुछ भी खाते हैं तो उनको कड़वा सा फील होता है, बिटर टेस्ट होता है। तो ये भी इंपॉर्टेंट सिम्टम है जिसके बेसिस पर आप चाइना दे सकते हैं। अब हम आ जाते हैं इसका सबसे इंपॉर्टेंट सिम्टम के बारे में जानने के लिए, और वो है जीआईटी यानी पेट संबंधित जो भी सिम्टम्स होते हैं उसके बारे में। तो चाइना एक बहुत ही फेमस मेडिसिन है गैस प्रॉब्लम के लिए, गैस्ट्रिक इश्यूज़ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट मेडिसिन है ये। इसमें ऐसा लगता है कि जितना भी आपने खाना खाया है वो सब का सब गैस में बदल गया है। जैसे कि आयोडम मेडिसिन में भी हमने जाना है, आयोडम मेडिसिन में भी ऐसा ही होता है कि बहुत ज़्यादा गैस बनती है और जब गैस पास करता है तो बहुत तेज़ आवाज़ के साथ गैस पास होती है, लेकिन फिर भी पेशेंट को बिल्कुल आराम नहीं मिलता है। गैस पास करता रहता है, गैस बनती रहती है, पास करता रहता है। और इसमें जो गैस होती है पूरे पेट में रहती है, ना ऊपर ना नीचे। चाइना इज इंडिकेटेड जिसमें जो गैस होती है पूरे पेट को एकदम फुला के रख देती है, टिम्पनिक हो सकता है, इवन पेट बज सकता है। अगर आप टच करके देखेंगे तो चारों तरफ से पेट एकदम टाइट रहता है। ऐसे केसेस में चाइना दी जाती है। लाइकोपोडियम और कार्बोवेज, ये दोनों और मेडिसिन हैं जो होम्योपैथी की तीन इंपॉर्टेंट मेडिसिन हैं जो गैसेस के केसेस में बहुत अच्छा काम करती हैं। लाइकोपोडियम को हम देते हैं अगर लोअर एब्डोमेन में प्रॉब्लम रहती है, गैस नीचे से बहुत ज़्यादा पास होती है, नीचे के जो पेट होता है उस एरिया में ज़्यादा इंडिकेटेड रहती है, और कार्बोवेज रहती है जब ऊपर के केसेस में रहती है। लेकिन चाइना अगर पूरे पेट में गैस भरी हुई है, पेट बिल्कुल टाइट हो गया है, तो उन केसेस में दी जाती है। इसमें जो पेशेंट होता है उसको खाना खाने का बहुत मन करता है, जब वो उसको भूख बहुत ज़्यादा लगती है, लेकिन जैसे वो खाना खाने जाता है वो खाना खा ही नहीं पाता, उसकी इच्छा बिल्कुल ख़त्म हो जाती है ऐसे केसेस में भी। और इसके अलावा इसमें पेशेंट को गैस बनती है फ्रूट्स खाने से। अगर बहुत सारे पेशेंट ऐसे बताते हैं कि जिस दिन मैंने सुबह सुबह एक एप्पल खा लिया उस दिन पूरा दिन मुझे गैस बनी रहती है, या फिश खा लेने से, या ब्रेड या मीट, इन सब चीज़ों को खाने से गैस बनती है। तो बहुत ज़्यादा गैस बनने की प्रॉब्लम है, गैस निकलती है लेकिन आराम नहीं मिलता है, मुंह का टेस्ट हमेशा कड़वा बना रहता है, खाना भूख लगती है लेकिन खाना नहीं खा सकता है, ऐसे इंडिकेशंस अगर आपको मिलते हैं तो उन केसेस में भी आप चाइना ले सकते हैं। इसके अलावा बात करते हैं कब्ज़ के केस में कब दी जाती है। तो फ्रेंड्स ये मेडिसिन दी जाती है चाहे पुरानी कब्ज़ हो चाहे नई कब्ज़ हो, अभी कुछ दिनों से आपको कब्ज़ हो गई हो उस केसेस में भी। और इसके अलावा अगर आपको रात में डायरिया होता है, रात में लूज मोशन की प्रॉब्लम होती है, शुरुआत आधी रात तक बिल्कुल ठीक निकल जाता है, लेकिन तीन से चार बजे के बीच में उसको पेट में दर्द सा होगा या कई बार बिना दर्द के भी उसको डायरिया होता है। सुबह सुबह की उसकी आदत हो जाती है, सुबह सुबह उसको लूज मोशन होता है। अर्ली मॉर्निंग डायरिया ज़्यादातर पेनलेस होता है, तो उन केसेस में भी चाइना दी जा सकती है। और जो ये डायरिया होता है बहुत ज़्यादा डेबिलिटेटिंग होता है। जब वो स्टूल पास करके आता है उसके बाद थोड़ी देर पड़ा रहता है, जैसे लगता है शरीर से पूरी जान निकल गई है, ऐसे लगते हैं, तब उसमें भी चाइना दिया जा सकता है। इसमें इंडिकेशन होती है फ्रेंड्स, अगर पेट में बहुत ज़्यादा दर्द होती है और पेशेंट क्या करता है, दोनों हाथ को पेट पे लगाकर आगे की तरफ झुकना चाहता है, जैसे पेट के ऊपर बल पड़े, प्रेशर से उसको आराम मिलता है, जैसे कि मैंने पहले भी बताया, तो प्रेशर देने के बाद उसको पेट में आराम मिलता है, जैसे कि कोलोसिंथ मेडिसिन में होता है, तो उन केसेस में भी चाइना दी जा सकती है।
चाइना दिया जाता है अनीमिया के केसेस में। तो अनीमिया में जब ब्लड लॉस बहुत ज़्यादा हो गया हो, खून बहुत ज़्यादा ब्रेकअप हो गया हो, आरबीसीज बहुत ब्रेकअप हो गए हैं और उसके कारण जॉन्डिस आ रही है, शरीर पे पीलापन आ रहा है या अनीमिया यानी खून की कमी हो रही है, उन केसेस में जब पेशेंट को ऑक्सीजन की लैक होती है, ऑक्सीजन की कमी होने लगती है, तो उन केसेस में भी हम चाइना देते हैं। बहुत सारी फीमेल्स जो लैक्टेटिंग मदर्स होती हैं या जिनको डिलीवरी के बाद खून की कमी हो जाती है, उनके केसेस में भी चाइना बहुत अच्छा काम करती है। इसके अलावा ये दिया जाता है जॉन्डिस के केसेस में जब यूरिन बहुत ज़्यादा डार्क कलर का होने लग गया हो, स्टूल जो है बहुत लाइट कलर के हो गए हो, जैसे कि जॉन्डिस में होता है, क्योंकि मलेरिया में भी यही होता है, मलेरिया में भी जॉन्डिस होता है। अगर मलेरिया सही से ट्रीट नहीं किया जाए, मलेरिया के बाद जॉन्डिस हो जाता है, आरबीसीज खत्म होने लगते हैं, तो उसमें भी ये दी जाती है। इसके अलावा फ्रेंड्स लिवर में अगर प्रॉब्लम हो रही है, हर चीज़ को आप मलेरिया से कोरिलेट करके अगर देखेंगे तो आपको सारे सिम्टम्स बिल्कुल क्लियरली समझ में आएंगे, क्योंकि मलेरिया में भी हमारा जो लिवर होता है उसकी साइज़ बढ़ जाती है, हेपेटोमेगाली हो जाती है, तो इसमें भी आरबीसीज का ब्रेकडाउन होता है जो कि लिवर में होता है, आपका लिवर का साइज़ बढ़ जाता है, हेपेटोमेगाली जिसको बोला जाता है। तो हेपेटोमेगाली के केसेस में जब लीवर बहुत सेंसिटिव हो जाता है और आपको रिब्स के नीचे भी लीवर फील होता है, पेनफुल रहता है, उन केसेस में भी लीवर इनलार्जमेंट के केसेस में भी चाइना दी जा सकती है। इसके अलावा नेक्स्ट सिम्टम की बात करते हैं। नेक्स्ट सिम्टम है मेल सिम्टम्स। तो जिन पुरुषों के अंदर बहुत ज़्यादा सीमेन के लॉस होने के बाद या स्पर्मेटोरिया होने के बाद वीकनेस रहती है, लिथार्जी बनी रहती है, शरीर में कुछ काम करने की इच्छा नहीं रहती है, भूख नहीं लगती है, सब कुछ because of loss of that seminal fluid, तो उन केसेस में भी ये दी जाती है। फीमेल के केसेस में चाइना बहुत अच्छा काम करती है। अनीमिया के बारे में मैंने पहले बताया कि अगर लैक्टेटिंग मदर्स हैं, दूध पिलाने वाली मदर्स हैं, उनके अंदर अगर वीकनेस आ रही है, अनीमिया आ रही है, तो उसमें देते हैं। इसके अलावा हम इसको देते हैं उन फीमेल्स के अंदर जिनके अंदर पीरियड्स बहुत जल्दी शुरू हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा फ्लूइड का लॉस होता है और साथ के साथ लुकोरिया की भी प्रॉब्लम रहती है। तो जिन फीमेल्स के अंदर मीनोरेजिया की प्रॉब्लम रहती है, एक्सेसिव फ्लूइड रहता है, जो ब्लड का लॉस है सात से दस दिन तक बना रहता है, उसके बाद शरीर काफ़ी कमज़ोर सा पड़ जाता है, शरीर से जान जैसे निकल जाती है क्योंकि बहुत ज़्यादा फ्लूइड लॉस हो रहा है, तो ऐसी फीमेल्स के अंदर हम पीरियड्स के केसेस में भी हम चाइना दे सकते हैं। इसके अलावा चाइना का एक बहुत इंपॉर्टेंट इंडिकेशन होता है इंटरमिटेंट फीवर, मतलब एक ऐसा बुखार जो लंबे समय से चला आ रहा है, जिसमें सबसे पहले आपको सर्दी लगती है, उसके बाद बहुत तेज़ बुखार आता है, उसके बाद पसीने के साथ वो बुखार चला जाता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट इसका इंडिकेशन फीवर में यही होता है कि मलेरिया टाइप का जो फीवर होता है, जिसमें जब जब ठंड लगेगी तो बिल्कुल ओढ़ने का मन करेगा, उसके बहुत तेज़ी से आपको टेम्परेचर बढ़ेगा, पाल्पिटेशन, दिल की धड़कन बहुत बढ़ जाएगी, शरीर में पसीना आएगा, चेहरा बिल्कुल लाल हो जाएगा और उसके साथ पसीने के साथ ये चीज़ ठीक हो जाती है। बट अगेन यहाँ पे पसीना कैसा होगा, पसीना बहुत ज़्यादा डेबिलिटेटिंग होगा, बहुत ज़्यादा एकदम शरीर से जान जैसे निकल जाती है, पसीने के निकलने के साथ साथ बिल्कुल वो थक सा जाता है, सो जाता है, तो ऐसे केसेस में भी चाइना दी जा सकती है। और फ्रेंड्स चाइना जो मेडिसिन है वो एंटीडोट करती है नक्स वामिका को। अगर आपने नक्स वामिका बहुत ओवर यूज़ कर लिया है और आपको लगता है कि आपके अंदर से सिम्टम्स आने लग गए हैं तो आप इस मेडिसिन को ले सकते हैं। और इसके अलावा अगर आपने चाइना मेडिसिन को बहुत ओवर यूज़ कर लिया है तब आप कार्बोवेज ले सकते हैं।
अब हम बात करते हैं इसकी पोटेंसीज क्या क्या हो सकती है जिसको आप ले सकते हैं। तो चाइना एक बहुत ही सेफ मेडिसिन है, इसको आप क्यू पोटेंसी यानी मदर टिंचर फॉर्म में 30 पोटेंसी और 200 पोटेंसी या 1 एम में भी ले सकते हैं। अगर आप इसको कॉन्स्टिट्यूशनल बेसिस पे लेना चाहते हैं तो हायर पोटेंसीज में ले सकते हैं। मोस्टली चाइना को हम 30 पोटेंसी में देते हैं और अगर आप 30 पोटेंसी ले रहे हैं तो दो दो तीन तीन बूंदें दिन में 3 बार इसकी ली जा सकती हैं। तो फ्रेंड्स, ये सारी इन्फॉर्मेशन थी चाइना होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में। अगर आपके कोई डाउट्स रहते हैं आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। आई विल ट्राई कि मैं ईच एंड एवरी क्वेरी का रिप्लाई करूं। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे साथ अपॉइंटमेंट बुक करना चाहते हो तो क्लिनिक के नंबर 7017991940 पर व्हाट्सएप करके अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। या अगर अपॉइंटमेंट से पहले आप मुझसे बात करना चाहते हैं, किसी तरह के अपने डाउट्स क्लियर करना चाहते हैं तो CallMe4 App पे बात कर सकते हैं, जिसकी बाकी की डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आप नए हों। Wishing you very good health. Thanks for watching.